नमस्कार दोस्तों, जो इंटरनेट आप अभी इस्तेमाल कर रहे हैं वो कई सारे network से मिलकर बना है, मगर ये network क्या है, इसका उपयोग क्या है, ये कैसे काम करता है, तो आज की इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे कि network, जिसे हम कंप्यूटर फील्ड में computer network भी कहते हैं, वो क्या है और क्यों हमें network की आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, network शब्द का अर्थ होता है आपस में जुड़ाव रखना। जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर या फिर अन्य किसी कंप्यूटर हार्डवेयर को आपस में जोड़ा जाता है और वे एक दूसरे के साथ डाटा और इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, तो इस टेक्निक को ही computer network कहा जाता है। यानी दो या दो से अधिक कंप्यूटरों को एक साथ जोड़ना computer network कहलाता है और ये computers वर्ल्ड के किसी भी कोने में स्थित हो सकते हैं। Computer network में जितने भी डिवाइस यूज़ होते हैं वो सभी आपस में वायर या फिर वायरलेस मीडिया के माध्यम से कनेक्ट होते हैं। वायर मीडियम की बात करें तो इसमें twisted pair cables, coaxial cables, Ethernet cables और fibre optical cables में से कुछ भी हो सकता है। अगर वायरलेस मीडियम की बात करें तो इसमें microwave, radio wave, Bluetooth, infrared और Satellite में से कुछ भी हो सकता है। तो इस तरह से हमने देखा कि network के थ्रू हम दो या दो से अधिक कंप्यूटर को आपस में जोड़ते हैं ताकि वे डाटा और information को शेयर कर सके। तो इसके बाद अब computer network की हिस्ट्री की बात करते हैं। तो network की खोज सन 1960 से 1970 के बीच में हुई थी। तब इसे ARPANET यानी advance research project agency network कहा जाता था। Computer network की शुरुआत United States Department of Defence ने की। उस समय उन्होंने एक ऐसा network बनाया था जो कि एक साथ कई computers को जोड़ता था। शुरुआत में पहला computer network America की चार मुख्य यूनिवर्सिटीज़ के चार host कंप्यूटर को आपस में जोड़कर बनाया गया था और ये व्यक्तिगत कम्युनिकेशन के लिए नहीं था, बल्कि ये सेना और organisation के बीच कम्युनिकेशन के लिए डेवलप किया गया था। तो सन 1972 में ARPANET के द्वारा 32 मुख्य कंप्यूटर को कनेक्ट किया गया था और इसके बाद सन 1973 में ARPANET को America के इंग्लैंड और नॉर्वे से जोड़ा गया। ये बहुत सारे छोटे network को आपस में कनेक्ट करके डाटा एक्सचेंज किया करता था। तो इसके बाद 1980 तक ARPANET के सिस्टम में कुल 213 नोड थे। अगले कुछ सालों में ARPANET बहुत ही तेजी से विकसित हुआ और अन्य network से जुड़ा जाने लगा। इस समय TCP/IP यानी कि transmission control protocol, internet protocol विकसित किया गया था, जो आज भी इंटरनेट का मुख्य प्रोटोकॉल है।
धीरे धीरे और डेवलपमेंट होता गया और आज की दुनिया में ये सबसे बड़ा network बन चुका है, जिसको कि हम लोग इंटरनेट के नाम से जानते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि जब हम दो या दो से अधिक computers को आपस में जोड़ते हैं तो वो एक computer network बन जाता है। तो ये computer network की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है, आखिर क्यों हमें computer network एस्टेब्लिश करना पड़ता है? तो चलिए इसके मुख्य कारणों की बात करते हैं। तो अगर हमने कोई भी फाइल्स या कंप्यूटर का कोई भी डाटा या इंफॉर्मेशन को शेयर करना हो तो इसके लिए हमें एक computer network की आवश्यकता पड़ती है। तो Computer Network के द्वारा कोई भी यूज़र एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में फाइल और डाटा को शेयर कर सकता है। जब Computer Network नहीं था तो फाइल्स को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक ले जाने के लिए फ्लॉपी डिस्क को फिजिकल रूप से ले जाया जाता था और डाटा को दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र किया जाता था। लेकिन Computer Network की हेल्प से हम किसी भी डाटा को आसानी से और फास्टली दूसरे कंप्यूटर के साथ शेयर कर सकते हैं, वो चाहे एक कंप्यूटर हो या फिर एक से ज़्यादा कंप्यूटर हो। Computer Network का इस्तेमाल कंपनियों के द्वारा फाइल्स को बहुत सारे एम्प्लॉयज़ के बीच शेयर करने के लिए किया जाता है। तो Computer Network के आ जाने से ऑफिस का काम आसानी से और जल्दी से होने लगा। नेक्स्ट है टू शेयर हार्डवेयर डिवाइसेस। तो Computer Network यूज़र को printer, scanner, CD ROM, hard drive जैसे हार्डवेयर डिवाइसेस को शेयर करने में मदद करता है। Computer Network के बिना डिवाइस को शेयर करना पॉसिबल नहीं है। तो इस तरह से networking इन्वायरमेंट में एक प्रिंटर को मल्टीपल यूज़र द्वारा शेयर किया जा सकता है। तो इस तरह से आपको हर कंप्यूटर के साथ प्रिंटर को कनेक्ट करने की आवश्यकता नहीं होती। तो इस तरह से किसी भी organisation का बहुत सा पैसा बच सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर शेयरिंग की। तो Computer Network की हेल्प से आप किसी भी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को आसानी से शेयर कर सकते हैं। Computer Network यूज़र को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में सॉफ्टवेयर को शेयर करने में मदद करता है। इसके बाद जो इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज है दैट इज़ कम्युनिकेशन। तो Computer Network एक यूज़र को दूसरे यूज़र के साथ कम्युनिकेशन करने में मदद करता है। इसमें user email, voice call, video conferencing और टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से कम्युनिकेशन कर सकता है और चीज़ों को आपस में एक दूसरे के साथ शेयर कर सकता है। तो Computer Network उन बिजनेस और organisation के लिए विशेष रूप से वैल्यूएबल है जिनके एम्प्लॉई दूर स्थित डिफरेंट लोकेशन से काम करते हैं। अगर हमने रिसोर्सेज को शेयर करना हो तो उसके लिए भी हमें Computer Network की आवश्यकता पड़ती है। तो Computer Network कंप्यूटर के रिसोर्सेज को शेयर करने में मदद करते हैं, जिनमें मॉडम, स्कैनर, फैक्स और प्रिंटर जैसे डिवाइसेज शामिल होते हैं। मल्टीपल यूजर्स के बीच में रिसोर्सेज शेयर करने से पैसे की बचत होती है।
इसके बाद बात करते हैं गेमिंग की। तो आजकल के समय में बहुत से प्रकार के network गेम अवेलेबल हैं जो यूज़र को किसी भी स्थान से गेम खेलने में हेल्प करते हैं। Computer network गेमर्स के लिए बहुत लोकप्रिय होते हैं, जिनका उपयोग वो गेम को किसी भी स्थान से एक्सेस करने के लिए करते हैं। अगर हमने किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन को एक्सेस करना हो तो उसके लिए भी हमें network की आवश्यकता पड़ती है। तो network की हेल्प से हम internet, database servers, cloud based services जैसी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं। Computer network यूज़र को इंटरनेट एक्सेस करने में मदद करता है और इंटरनेट का उपयोग करके हम इंफॉर्मेशन और डाटा को आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान में ट्रांसफ़र या सेंड कर सकते हैं। इसके बाद अगर हमने ई कॉमर्स जैसी सर्विसेज का लाभ उठाना हो तो उसके लिए भी हमें networking की आवश्यकता पड़ती है। तो ई कॉमर्स को इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के नाम से भी जाना जाता है। Computer network हमें इंटरनेट को एक्सेस करने में हेल्प करता है और हम इंटरनेट के माध्यम से प्रोडक्ट और सर्विसेज को ऑनलाइन दुनिया के किसी भी कोने में बेच सकते हैं और ऑनलाइन 24 फोर इंटू सेवन कहीं से भी खरीद सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं एंटरटेनमेंट की। तो आजकल के समय में लाखों करोड़ों लोग Computer network यानी इंटरनेट का उपयोग एंटरटेनमेंट के लिए करते हैं। इंटरनेट का उपयोग करके आप वीडियो देख सकते हैं, गाने सुन सकते हैं, फिल्में देख सकते हैं और ऑनलाइन गेम्स खेल सकते हैं। तो इंटरनेट पर कई ऐसी वेबसाइट्स अवेलेबल हैं जो मनोरंजन से संबंधित सामग्री प्रदान करती है और ये सभी Computer network के कारण ही संभव हो पाया है। तो इस तरह से एंटरटेनमेंट के लिए भी हमें network की आवश्यकता पड़ती है। नेक्स्ट बात करते हैं वॉइस ओवर आईपी की। तो इसे शॉर्ट फॉर्म में वीओआईपी भी कहते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जिसका इस्तेमाल टेलीकम्युनिकेशन के लिए किया जाता है। ऐसा करने के लिए ये एक पीएसटीएन के स्थान पर इंटरनेट प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करता है। ये यूज़र को टेलीफोन कॉल करने या वॉइस डाटा भेजने में मदद करता है। अगर हमने डाटा ट्रांसफ़र की कॉस्ट को रिड्यूस करना हो तो इसके लिए भी हमें network की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप Computer network से जुड़े कंप्यूटर का उपयोग करके डाटा या फाइल्स को शेयर करते हैं तो इसमें बहुत कम खर्चा आता है, ये अन्य तरीकों से सस्ता होता है। तो ये थी कुछ आवश्यकताएं जिसके लिए कि हमें Computer network की आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।